हलो फ्रेंट्स तो आज हम लोग करेंगे पॉलिणोमियर्स के कुछ इंपोर्टेंट फार्मूला आज देखते हैं वन बेबन करके फिर्स्ट फॉर्मूला आपका है ए प्लस बी होल इसक्वएर क्या हो जाता है a square plus 2ab plus b square जिसको आपको याद कैसे करना या लिखना कैसे दिसे देखिए a and b दो टम है यहाँ पर तो first का square फिर second का square और two plus two करेंगे और दोनों का product लिखेंगे जिसे देखिए first का square है second का square और दोनों का product को two से multiply कर दिया ठीक है तो यह बन गए आपका first formula a square plus b square plus 2ab ठीक है अब second formula second formula में क्या यहाँ पर plus था यहाँ पर आपका minus आगी है तो इसमें difference क्या आजाएगा कि यहाँ पर जो plus 2ab था वो आपका minus 2ab आजाएगा ठीक है third formula आपका आजाएगा a square minus b square a plus b into a minus b ठीक है एक बर क्या करना है दोनों का sum करना है उसका multiply करना है उसको दोनों का difference है जैसे a और b दो time है तो a plus b किये into a minus b ठीक है यह आपका आगया third formula अब देखते हम लोग fourth formula में यहाँ पर क्या है आपका x plus a और x plus b तो इसका formula क्या हो जाएगा जो first x है दोनों में जो similar है जैसे यहाँ पर x है यहाँ भी x है ठीक है तो दोनों का में जो similar उसके square करेंगे x square plus जो term बच गया x के अलावा a और b दोनों का sum करेंगे और x के साथ multiply करेंगे फिर दोनों का product करते है ठीक है तो formula क्या बन गया x square plus a plus b x plus a b ठीक है यह आपका polynomial में two degree polynomial का जो polynomial form करने का यह formula भी है जैसे माली यहाँ पर a और b के जगए alpha बीटा रहा था तो alpha बीटा अगर आपका two roots है तो हम लोग equation कैसे बनाएंगे polynomial का तो आपका हो जाएगा x square plus alpha plus beta x plus alpha बीटा ठीक है तो अगर आप यह अगर आप 9 class में नहीं पढ़ेंगे तो यह आद आप जाके 10 class में पढ़ेंगे यह formula ठीक नहींत तक similar है तो इस दोनों नहीं हम एक साथा साथ बात करेंगे अब इसमें क्या करेंगे यहाँ पाव़ में है 3 a, क्या करिए ऐसुआ यहाँ पर क्या आ जाएगा 3 आजेगा दोनों को product करेंगे और दोनों को plus करेंगे जिसको आप कैसे आध करेंगे a q q q q q ws 3 a b into a ag. अब आपका लास्ट जो फॉर्मूला आगिया वो है आपका a3 plus b3 plus c3 minus 3abc यह थोड़ा सा लंबा फॉर्मूला है और आपको यह याद करना पड़ेगा इसमें आपको क्या करना है तीनों टम को एड़ करना है a plus b plus c into तीनों का square करेंगे a square plus b square plus c square और दो-दो टम करके multiply कर देंगे minus ab minus bc minus c यहाँ पर आप फॉर्मूला देख सकते है a plus b plus c a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c ठीक है अब लास्ट फॉर्मूला में आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर यह टम जो दिख रहा है a plus b plus c मतलब अगर आपको 3 a, b, c का value दिया होगा है अगर आप उसको sum करेंगा अगर उसमें जो आपका result आ रहा है वो 0 आ रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 0? 0 into something क्या होता है? 0 ही होता है तो इसलिए 0 into something 0 हो जाएगा तो यह पूरा term आपका 0 हो जाएगा तो इसलिए अगर a plus b plus c अगर आप कर रहा है और 0 आ रहा है तो यह पूरा formula a q plus b q plus c q minus 3 a b c b 0 आ जाएगा ठीक है तो यह थे कुछ important formula जो आपको polynomial chapter करने में काफी हद तक help करेंगे तो इन सारे formula's को आपको learn करना है ताकि आप असानी से questions को कर पाएगा तो इस वीडियो को आप दो बर तीन बर देखिए आपको यह formula's जाद हो जाएंगे आप इसके notes भी बना सकते है copy में और इसको revise करते रहें ठीक है अब हम लोग next video में कुछ नहीं topic लेकर बात करेंगे तो तब तक के लिए keep watching the channel and take care तो मिलते है next class में और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो share और like करना मत बुलिया ठीक है thank you